हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आप सभी के लिए इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से साल 2023 की बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे department of post India post office यानी भारतीय डाकघर की तरफ से आ चुकी नई भर्ती 2023 के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए एससीडी के पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन और आवेदन करने के लिए ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भी जारी कर दिए गए हैं। आने वाली 20 जनवरी 2024 तक आप लोग आवेदन कर पाएंगे घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से, और वो भी बिना किसी एक्स्ट्रा चार्जेस के। दोस्तों, अगर आप लोग इंडिया पोस्ट ऑफिस को ज्वाइन करके अपने गांव या ज़िले के अंदर एससीडी के पदों पर सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं, फुल्ली सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं, तो आप सभी लोग इस वीडियो को आखिरी तक जरूर से देखिएगा। आपको बता दें, अगर आप लोग एससीडी के पदों पर सिलेक्शन पाते हैं तो आपको उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक का सैलरी भी यानी कि वेतन भी देखने को मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पे आपका स्किल टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट के बेसिस पे सिलेक्शन किया जाएगा। डेट मैंने बता दी, 20 जनवरी 2024 तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा भी कई सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जैसे कि अगर आप लोग केवल और केवल कक्षा दसवीं पास है तो आप सभी लोग इन वैकेंसीज के लिए आवेदन कर पाएंगे, और मेल एंड फीमेल दोनों यानी कि महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट इन भर्तियों के लिए आवेदन कर सकते हैं। ऑल इंडिया लेवल की आपको जॉब मिल जाती है। आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आते हों, आप सभी लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। कैटेगरी वाइज वैकेंसीज के बारे में, सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में कंप्लीट जानकारी, how to apply, कैसे आवेदन करेंगे, कौन सी गलतियां नहीं करनी है जिस वजह से आपका फॉर्म कैंसिल हो जाए, उसके बारे में जानकारी आपको इस वीडियो में आगे मिलने वाली है। आइए देखते हैं कंप्लीट जानकारी ऑफिशियल वेबसाइट और नोटिफिकेशन के माध्यम से। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करिए ताकि आपको आगे भी अपडेट्स मिलती रहें। तो दोस्तों, आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया। साथ में आप लोग गूगल पे जाके Nokari Khabar डॉट कॉम टाइप करेंगे, आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी। यहाँ पे आने के बाद आपको सबसे पहला काम व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना है ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहें। देख सकते हैं यहाँ पे post office SCD recruitment है 2023 के लिए नोटिफिकेशन आउट है, जहाँ पे आपको ऑर्डिनरी ग्रेड की पोस्टें देखने को मिलेंगी। यहाँ पे भी देख सकते हैं डाकघर में नई भर्तियां आ चुकी हैं 2023 के लिए। एससीडी की पोस्ट रहेंगी, यहाँ पे सीधी भर्ती आपकी होनी है। टेंथ पास कैंडिडेट आवेदन करेंगे, मेल फीमेल दोनों के लिए। 18 से 35 साल आपकी उम्र होनी चाहिए। ऑनलाइन तरीके से और ऑफलाइन तरीके से आवेदन करेंगे। 19,900 से 63,200 का आपको वेतन यानी सैलरी भी मिलेगा। इसके अलावा ऑल इंडिया लेवल की जॉब है, आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट भी बताई जाएंगी। अभी देखते हैं इसको थोड़ा डिटेल में।
डिटेल में देखने के लिए आप यहाँ पे देखें इंडिया पोस्टल सर्कल यानी कि भारतीय डाकघर की तरफ से रिक्रूटमेंट, SCD यानी कि आपको ऑर्डिनरी ग्रेड की पोस्टें मिलेंगी। Seven total number of vacancies हैं और टेंथ पास ये जॉब होने वाली है। अठारह से सत्ताईस साल की आपकी एज है। एस सी एस टी के लिए पाँच और ओबीसी के लिए तीन सालों की उम्र में छूट भी रखी गई है। इसके बाद अगर बात करते हैं सैलरी के बारे में तो उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये का आपको वेतन मिलेगा। स्किल टेस्ट और एग्जामिनेशन के थ्रू आपका सिलेक्शन हो सकता है। बीस दिसंबर दो हज़ार तेईस से बीस जनवरी दो हज़ार चौबीस तक आपको आवेदन करने का समय दिया गया है। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे कौन-कौन आवेदन कर सकता है। तो ऑल इंडिया लेवल की जॉब है, भारत के किसी भी राज्य से महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। टुडे टॉप जॉब लिस्ट की बात करें तो यहाँ पे आपको सभी कैटेगरी यानी tenth pass, twelfth pass, ITI, diploma, graduation, railway, defence, teacher, government jobs मिल जाती हैं। इनके लिए आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। देन बात करते हैं सिलेक्शन के बारे में। इसको डिटेल में हम आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से बताएंगे। यहाँ पे जो वेतन है लेवल दो में मिलेगा आपको सेम वही उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये का, और एप्लीकेशन फीस वही पोस्ट ऑफिस के रूल के हिसाब से जनरल ओबीसी का सौ रुपये और बाकी सभी कैटेगरी का बिल्कुल फ्री होने वाला है। देन बात करते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, इसको आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं और इसके बाद इंपॉर्टेंट लिंक का ऑप्शन मिलेगा। ध्यान रखिएगा नोटिफिकेशन और फॉर्म आपको एक ही साथ देखने को मिलेगा। उसके लिए आपको एक बार एप्लीकेशन फॉर्म के सामने जो क्लिक here की बटन है एक बार इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही आपके पास डाउनलोड का ऑप्शन आएगा और पीडीएफ में आप लोग इसको डाउनलोड करके ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं government of India, ministry of communication, department of post, और यहाँ पे बीस बारह दो हज़ार तेईस यानी बीस दिसंबर दो हज़ार तेईस की डेट भी आपको मिल जाएगी। Notification for the recruitment of SCD ordinary grade in, यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट बताया गया, यानी कि पोस्ट ऑफिस के अंदर ऑर्डिनरी ग्रेड के पदों पर भर्तियां हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एससीडी ऑर्डिनरी ग्रेड, यहाँ पे उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ का वेतन आपको मिलेगा। U R, S C, S T, O B C, E W S की यहाँ पे आप लोग सीटें चेकआउट कर सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में बात करी गई है। इसके बाद यहाँ पे आपकी उम्र है अठारह से सत्ताईस साल, ओबीसी के लिए तीन, एस सी एस टी के लिए पाँच और गवर्नमेंट सर्वेंट के लिए चालीस साल तक की उम्र में छूट यहाँ पे रखी गई है। उसके बाद अगर हम बात करें कि आपकी डेट्स वगैरह कब से काउंट करी जाएंगी तो ये बीस एक दो हज़ार चौबीस से आपकी डेट काउंट करी जाएगी। इसके बाद अगर बात करें प्रमोशन यानी कि प्रमोशन का पीरियड क्या रहेगा तो दो साल के अंदर अंदर या उसके बाद आपका प्रमोशन होगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं pass in tenth standard from recognised board और इंस्टीट्यूट, यानी कि आपका टेंथ पास होना कंपलसरी है। उसके बाद यहाँ से नीचे आते हैं तो जो आपका एग्जामिनेशन होना है उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। एग्जाम आपका अस्सी नंबर का होगा और स्किल टेस्ट आपका बीस नंबर का होगा। एग्जाम के अंदर कौन-कौन से सब्जेक्ट रहेंगे और कैसा आपका एग्जाम होगा उसके बारे में यहाँ पे कंप्लीट जानकारी दी गई है। मिनिमम क्वालिफिकेशन के लिए एस सी एस टी को तैंतीस, ओ बी सी ई डब्ल्यू एस के लिए सैंतीस और जनरल वगैरह जो कैंडिडेट होते हैं उनके लिए 40 परसेंट ले आना अनिवार्य है, यानी कि 100 में आपको 40 नंबर कम से कम लेकर आने हैं तभी आप पास माने जाएंगे। इसके बाद यहाँ से और नीचे आ जाएंगे तो इसके बाद आपको सिलेबस देखने को मिलेगा। सिलेबस के अंदर बताया गया है यहाँ पे कि आपको जनरल नॉलेज के कुछ क्वेश्चंस मिल जाएंगे, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के कुछ क्वेश्चंस मिल जाएंगे और एरिथमेटिक के कुछ क्वेश्चंस मिल जाएंगे। और इसके बाद पार्ट फाइव फोर जो है आपका वो यहाँ पे सेंटेंस मिल जाएगा, ट्रैफिक रूल्स मिल जाएंगे, सिग्नल मिल जाएंगे, पोल्यूशंस मिल जाएगा, व्हीकल मेंटेनेंस के बारे में यहाँ पे आपके क्वेश्चंस बन रहे हैं। इसके बाद जो आपका स्टेज सेकंड है, स्किल टेस्ट है, उसके अंदर आप देख सकते हैं कैसे क्या आपको नंबरिंग मिलेगा। देन हम सीधे बात करते हैं एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। यहाँ से नीचे आते हैं तो आपको बताया गया है कि बीस एक दो हज़ार चौबीस तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं, बीस जनवरी तक। इसके बाद यहाँ से नीचे आएंगे, कैसे आवेदन करेंगे, एड्रेस मैं मेंशन कर देता हूँ, ये आपका एड्रेस है, कंप्लीट देख सकते हैं, बोल्ड फॉर्मेट में यहाँ पे इसको लिखा गया है। इसके बाद यहाँ से आपका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होता है। सबसे पहले अपनी पासपोर्ट साइज़ की फोटोग्राफ अटैच करेंगे। इसके बाद यहाँ पे वैसे भी लिखा हुआ एप्लीकेशन फॉर्म कौन सा है, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, जिसके अंदर अपने पहला नेम फिल करेंगे, नेम ऑफ द कैंडिडेट यानी खुद का नाम, आधार कार्ड का नंबर, फादर्स नेम ऐड करेंगे, प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस को ऐड, ऐड करेंगे यानी कि करंट एड्रेस। उसके बाद फ़ोन नंबर या कॉन्टैक्ट नंबर आप डालेंगे, मैंडेटरी कंपलसरी है। उसके बाद अपनी कैटेगरी बताएंगे, जनरल, ओबीसी, एससी या ईडब्ल्यूएस से हैं। इसके बाद आपको बताना है यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट, अगर आप रिजर्वेशन कैंडिडेट हैं तो। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ बताना है, डेट, मंथ और ईयर के फॉर्म में, और ये बताना है the closing date of receipt of application से आप कितने दिन, कितने महीने, कितने साल के हो गए हैं। लेंथ ऑफ सर्विस बताना है यहाँ पे, अगर एक्स सर्विसमैन है तो नेशनलिटी के अंदर आपको बतानी है इंडियन, जेंडर बताना है मेल है फीमेल है, ईमेल आईडी अगर आपकी है तो मेंशन कर देना है। टेंथ पास यहाँ पे मांगा गया है तो दसवीं का पासिंग का साल, कितने नंबर आपने पाए थे, कितने नंबर का आपका एग्जाम था, कितने परसेंट आपके बने थे और कौन से स्कूल या बोर्ड यूनिवर्सिटी से आपने पास आउट किया है। अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो उसका नंबर यहाँ पे ऐड करना होगा क्योंकि पोस्ट ही उसी की है। इसके बाद आपका वही लाइसेंस की डिटेलिंग यहाँ पे दे देनी है। इसके बाद यहाँ पे जो फीस आपने पेड करी होगी उसके बारे में जानकारी यहाँ पे दे देनी है। और यहाँ पे आपको इनक्लोजर के अंदर बताना है कि आपने ये सारी चीज़ें कंप्लीट कर दी हैं। अगर आपने कंप्लीट कर दी है तो राइट कर देंगे और मतलब यस पे राइट कर देंगे और नो पे राइट कर देंगे अगर आपने इन क्राइटेरियाज को फुलफिल नहीं किया है। सिग्नेचर ऑफ द कैंडिडेट और इसके बाद यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन फिल करना है form, signature of the candidate, place और डेट के साथ में जो एड्रेस मैंने यहाँ पे बताया है उस पर आपको इस फॉर्म को सेंड करना होगा 20 जनवरी 2024 तक में। यहाँ पे देख सकते हैं एड्रेस लिखा हुआ है, इसको आपको नोट डाउन कर लेना है। बाकी अधिक जानकारी के लिए Nokari Khabar डॉट कॉम की वेबसाइट पर अगर आप लोग आ जाते हैं तो आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वैकेंसी की मिल जाएगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।